आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है। आज का हमारा क्वेश्चन है prove that the derivative of tan inverse x upon one plus under root one minus x square with respect to sine inverse x is independent of x. तो इस क्वेश्चन में हमारे पास दो फंक्शन गिवन है, एक tan इनवर्स वाला फंक्शन गिवन है, इसको मान लेता हूँ मैं एफ एक्स, और दूसरा फंक्शन हमें गिवन है sin इनवर्स एक्स, इसको मान लेता हूँ मैं जी एक्स। तो बेसिकली हमें यहाँ पे प्रूव क्या करना है, हमें प्रूव ये करना है कि f dash x upon g dash x जो है वो it should be independent of x, independent of x मतलब कि x का कोई भी वेरिएबल उसमें नहीं होना चाहिए। इसका मतलब कि f dash x upon g dash x should be constant, मतलब एक कांस्टेंट कोई नंबर आ सकता है या फिर कुछ भी आ सकता है, कांस्टेंट होना चाहिए, it should not be dependent on x. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चेक करते हैं। तो एफ एक्स हमारे पास यहाँ पे क्या है, एफ एक्स हमें, हमें यहाँ पे गिवन है tan inverse x upon 1 plus under root 1 minus x square. अब इसको डिफ्रेंशिएट करने से पहले हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देंगे। यदि मैं x को sin थीटा पुट करूं तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, एफ एक्स बन जाएगा tan inverse sin theta upon 1 plus, अब यहाँ पे 1 माइनस sin स्क्वायर थीटा हो जाएगा, 1 minus sin square theta will be equal to nothing but cos square theta, cos square theta का रूट cos थीटा। तो मैंने यहाँ पे डायरेक्टली यहाँ पे लिख दिया है। और अब हम यहाँ पे हाफ एंगल प्रॉपर्टी अप्लाई करके इसको हम sin थीटा को लिख देंगे 2 sin theta by 2 cos theta by 2, और 1 प्लस cos थीटा को लिख देंगे हम 2 cos square theta by 2, और ये tan इनवर्स के अंदर है and this is equals to f x. तो यहाँ पे अगर आप देखो तो 2 से 2 कैंसिल हो रहा है और एक cos हमारा कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे बच रहा है हमारे पास sin theta by 2 upon cos theta by 2 which is equals to tan theta by 2। तो ये हो जाएगा f x is equal to tan inverse tan theta by 2, और tan इनवर्स और tan एक दूसरे के इन्वर्टेबल है और देखो कैंसिल आउट कर देंगे तो एफ एक्स हमारे पास सिर्फ बचेगा थीटा बाई 2। और इसको अगर हम x की टर्म्स में लिखें तो x हमारे पास यहाँ पे क्या था, sin थीटा था, तो theta will be equal to sin inverse x, sin inverse x। तो ये कितना आ जाएगा, f x will be equal to हाफ साइन इनवर्स एक्स। तो एफ डैश एक्स जो इसका डेरिवेटिव होगा वो क्या हो जाएगा, वो आ जाएगा one by two into sine inverse x का डिफरेंशिएशन, ये हो जाएगा one under root one minus x square. और जी एक्स हमारे पास यहाँ पे, जी एक्स हमारे पास यहाँ पे क्या था, साइन, साइन इनवर्स एक्स था, तो जी डैश एक्स हमारे पास क्या हो जाएगा, जी डैश एक्स भी हमारे पास यही आ जाएगा one upon under root one minus x square. अब हमें फाइंड करना है यहाँ पे f dash x upon g dash x. F dash x और जी डैश एक्स में अगर आप एक चीज देखो तो one upon under root one minus x square common है, और अगर हम इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो ये, ये टर्म जो है कैंसिल आउट हो रही है, और ये जो इनका जो, अ, डिवाइड करने के बाद जो हमें क्वेश्चन मिलेगा वो मिलेगा हमें वन बाय टू। तो ये भी अगर आप ध्यान से देखो तो ये हमारे पास ये कांस्टेंट टर्म है, इस पे x का कोई भी वेरिएबल नहीं है, तो, तो हमें यही चीज़ प्रूव करना था कि ये जो f dash x upon g dash x है वो इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स होना चाहिए, यानी कि कांस्टेंट होना चाहिए, और ये हम यहाँ पे प्रूव कर चुके हैं। So this is our solution. Thanks for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।